दोस्तों, मैं आशा करता हूँ आप सब ठीक होंगे, सेफ होंगे। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में आमा आता आइदो की एक short story the girl who can के ऊपर बात करेंगे। आज हम इस वीडियो में दोस्तों इस शॉर्ट स्टोरी का समरी देखेंगे, Themes देखेंगे, टाइटल सिग्निफिकेंस देखेंगे और कैरेक्टर्स के ऊपर बात करेंगे। इस स्टोरी का दोस्तों जितने भी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं उन सभी के ऊपर आज हम इस वीडियो में बात करेंगे। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, उसका बेल आइकन प्रेस कर और क्वेश्चन क्लिक कीजिए। Thank you so much दोस्तों, चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Let's begin. दोस्तों ये जो शॉर्ट स्टोरी है the girl who can, ये दोस्तों एक लड़की के ऊपर लिखा गया है जिसका नाम है आर्जोआ। तो आर्जोआ इस शॉर्ट स्टोरी का मेन कैरेक्टर है। दोस्तों आर्जोआ का जन्म होता है हासोडी एक जगह पर, एक विलेज पर, अफ्रीका में। अब दोस्तों ये जो विलेज है ये बहुत ही फर्टाइल विलेज है और बहुत ही प्रॉस्परस विलेज है। आर्जोआ जो है वो एक सेवन ईयर्स ओल्ड की एक बच्ची है और लेकिन दोस्तों आर्जोआ के साथ बहुत ही प्रॉब्लम है। जब छोटे से ही उसके साथ बहुत ही प्रॉब्लम है क्योंकि आर्जोआ का जो कम्युनिकेशन स्किल है वो बहुत ही ख़राब है, वो अच्छे से किसी से किसी के साथ बात नहीं कर पाती। और उस उसका सबसे सबसे बड़ा प्रॉब्लम है कि उसका जो लेग्स है, उसका जो पैर है वो बहुत ही थिन है, बहुत ही पतला है। तो इसको लेकर सोसाइटी फैमिली उसको बहुत ही मॉक करती थी। उसके खुद के जो ग्रैंड मदर थे उन्होंने ये तक कह दिया था कि आर्जोआ कभी भी कॉलेज नहीं जा जा पाएगी जा पाएगी, कभी भी स्कूल नहीं जा पाएगी क्योंकि स्कूल उनके घर से पाँच किलोमीटर दूर में था। वो कभी भी प्रेगनेंट नहीं हो पाएगी, कभी भी बच्चों को जन्म नहीं दे पाएगी क्योंकि उसका पैर जो है बहुत ही थिन है। तो उनको लगता था कि आर्जोआ जीवन में कुछ कर नहीं पाएगी, सक्सेसफुल नहीं हो पाएगी क्योंकि उसका कम्युनिकेशन स्किल ठीक नहीं है, उसका पैर बहुत ही थिन है। लेकिन दोस्तों बाद में जाकर ये जो लड़की आर्जुआ वो कुछ करके दिखाती है। वो स्कूल में रनिंग कंपटीशन में पार्टिसिपेट करती है और फर्स्ट प्राइज़ जीत जीतती है। बाद में जाकर डिस्ट्रिक्ट स्पोर्ट्स में अब वो पार्टिसिपेट करती है और बेस्ट ऑलराउंड जूनियर एथलीट का प्राइज़ वो जीतती है। उसके बाद पूरा सोसाइटी को, उसके ग्रैंड मदर को, उसके फादर को, उसके मम्मी को ये एहसास होता है कि आर्जोआ जिसको पूरा सोसाइटी मॉक करती थी, जिसको पूरा सोसाइटी बेकार समझती थी, वही लड़की जाकर एक दिन इतना नाम कमाती है और डिस्ट्रिक्ट स्पोर्ट्स में भी उसका जय जय होता है, सक्सेसफुल वो होती है। तो ये दोस्तों इस शॉर्ट स्टोरी का समरी है, बहुत ही शॉर्ट समरी है। अब दोस्तों हम बात करेंगे इसका टाइटल सिग्निफिकेंस के ऊपर कि ये जो टाइटल है the girl who can, इसका क्या सिग्निफिकेंस है। दोस्तों the girl who can ये टाइटल बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि इस टाइटल से जो ऑथर है वो यह यह हमें बताना चाहते हैं कि जिन गर्ल को, जिन लड़कियों को हम सोसाइटी में उतना इम्पोर्टेंस नहीं देते क्योंकि पेट्रियार्कल सोसाइटी सोसाइटी में ये माना जाता है कि जो गर्ल है वो किसी काम की नहीं है, उनको सिर्फ डोमेस्टिक काम करना है, बच्चे पैदा करना है, बच्चे पालना है, हस्बैंड का ड्यूटी करना है। लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं है। जो लड़कियां हैं वो कुछ भी कर कर सकती है। जैसे कि आर्जुआ जो लड़की है वो उसको सोसाइटी फैमिली बहुत ही मॉक करती थी क्योंकि उसका कम्युनिकेशन स्किल थी ठीक नहीं था, उसका पैर बहुत ही थिन था। लेकिन यही लड़की ने जाकर कुछ करके दिखाया। डिस्ट्रिक्ट स्पोर्ट्स में भी वो फर्स्ट हुई, स्कूल के रनिंग कंपटीशन में भी वो फर्स्ट हुई। तो आरजुआ की तरह बहुत सारी लड़कियाँ हैं जो बहुत सारी चीज़ों को दुनिया फ्यूचर में कर सकती है। तो जिन लड़कियों को पेट्रियार्कल सोसाइटी में इम्पोर्टेंस नहीं दिया जाता, वही लड़की कुछ भी कर सकती है, क्योंकि लड़, लड़का में और लड़की में कोई फ़र्क नहीं है, इक्वल है सोसाइटी में। तो ये दोस्तों इस टाइटल का सिग्निफिकेंस है कि जो लड़कियों को सोसाइटी फैमिली उतना इम्पोर्टेंस नहीं देती, वही लड़कियाँ कुछ भी कर सकती है और ये आज हम इस दुनिया में देख भी रहे हैं। और आज जो इस टाइटल सिग्निफिकेंस का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है, क्योंकि आरजुआ को बहुत ही इम्पोर्टेंस नहीं दिया जाता था, लेकिन आरजुआ ने जाकर बहुत कुछ कर दिखाया। तो दोस्तों ये इस टाइटल का सिग्निफिकेंस है। अब दोस्तों हम बात करेंगे इस शॉर्ट स्टोरी का थीम के ऊपर। दोस्तों इस शॉर्ट स्टोरी का जो मेन थीम है वो है condition of women in African society. दोस्तों हम देख सकते हैं कि जो आरजुआ है वो एक अफ्रीकन सोसाइटी में किस तरह से उसका कंडीशन था, वो सफ़र कर रही थी। पेट्रियार्कल सोसाइटी में उसका कोई स्थान नहीं था क्योंकि उसका पैर थीन था और उसका कम्युनिकेशन स्किल भी ठीक नहीं था। तो किस तरह से उसका ये जो डिसएडवांटेजेस है, उसका जो ये प्रॉब्लम को लेकर किस तरह से सोसाइटी उसको मॉक करती थी, पेट्रियार्कल सोसाइटी में उसका मजाक बनाया जाता था। तो पहला जो थीम है वो है कंडीशन या फिर suffering of women in African society. दूसरा जो थीम है दोस्तों वो है फेमिनिज्म। अब दोस्तों ये इसका जो मेन कैरेक्टर है वो एक लड़की है और इस शॉर्ट स्टोरी में फेमिनिज्म के ऊपर बात किया गया है ऑथर के द्वारा, तो फेमिनिज्म दूसरा इंपॉर्टेंट थीम है। तीसरा जो इंपॉर्टेंट थीम है वो है अचीवमेंट ऑफ वुमेन। अब दोस्तों आरजुआ जी जिसको पूरा सोसाइटी फैमिली एक टाइम पे बहुत ही इम्पोर्टेंस नहीं देती थी, उनको लगता था कि आरजुआ कुछ कर नहीं पाएगी, लेकिन बाद में जाकर ये आरजुआ अचीवमेंट हासिल करती है, बहुत कुछ चीज़ अचीव करती है, फर्स्ट होती है। तो अचीवमेंट ऑफ वुमेन आपका लास्ट थीम है। उसके बाद तो अगर हम कैरेक्टर की बात करें तो इस शॉर्ट स्टोरी में एक ही मेन कैरेक्टर है, जो मेन कैरेक्टर आरजुआ। उस आरजुआ पेट्रियार्कल सोसाइटी का विक्टिम है क्योंकि उसका थिन लेग और कम्युनिकेशन स्किल ख़राब होने की वजह से उसको बहुत ही पेट्रियार्कल सोसाइटी में बहुत ही परेशानियों का सामना करना पड़ा था, उसके साथ कोई नहीं था। तो बाद में जाकर उसने खुद के दम पर कुछ करके दिखाया। दूसरा दोस्तों जो आरजुआ का कैरेक्टर में जो फीचर है वो ये है कि उसने वो एक सेल्फ कॉन्फिडेंट लेडी है, बच्ची है, क्योंकि उसके अंदर एक सेल्फ कॉन्फिडेंस था तभी जाकर उसने कुछ करके दिखाया। और वो एक पावरफुल और टैलेंटेड गर्ल थी, उसके अंदर बहुत ही टैलेंट था। हालांकि सोसाइटी ने पहले उस, उसको देखा नहीं था उसके टैलेंट को, बाद में जाकर उसने खुद खुद ने अपने टैलेंट को सोसाइटी को दिखाया। तो ये दोस्तों लास्ट इम्पोर्टेंट आंसर है कैरेक्टर। तो thank you so much दोस्तों। अच्छा आज हमने इस वीडियो में the girl who can जो शॉर्ट स्टोरी है उससे जितनी भी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो कवर किया है। तो मैं आशा करता हूँ ये वीडियो सबके लिए हेल्पफुल होगा। तो आज के लिए इतना, गुड बाय, चलिए स्वस्थ रहिए।